हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। नया वीडियो लेकर आया हूँ, वीडियो को अंत तक देखिएगा। आपके यूट्यूब पे कुछ कुछ क्वेश्चंस आए हैं, उनके आंसर दूंगा पहले। तो स्वाति मेहतो पूछती हैं कि मेरा एक वीडियो देखकर articles and more video, articles and more ऐसा इंग्लिश का वीडियो है, उसके बारे में पूछते हैं सर क्या ये बीएड के लिए? तो स्वाति जी ये four year BEd, BSc BEd, two year BEd और एमएड के लिए भी। बस मैंने बताया था लेवल का फर्क है। हाँ, ये और बता दूं मैं आपको कि जो two year BEd, four year BSc BEd या बीए बीएड के लिए अप्लाई किया, जो जिन्होंने किया है वो बीएड की किताब से तैयारी करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि प्लस टू का लेवल है, इसमें लिख तो ज़रूर रखा है लेकिन इंग्लिश थोड़ी ऊंचे लेवल की आती है, ये ध्यान रखिएगा। अनुराग तिवारी पूछते हैं कि सर ईमेल का रिप्लाई नहीं दे रहे, मेरा पासिंग ईयर 2020 है और 2021 फिल हो गया है, यानी 2020 में मैंने पास कर लिया था लेकिन 2020 फिल, इक्कीस फिल हो गया है, ईमेल का रिप्लाई नहीं आ रहा है, क्या करूं, एडमिशन हो पाएगा? तो अनुराग जी ज़्यादा चिंता मत कीजिए आप, आपने ईयर गलत भरा, गलत भरा है, गलती हो गई, बाकी और सारी डिटेल आपकी सही है, तो आपको एग्जाम से तो कोई रोक ही नहीं पाएगा। अब मेरिट आएगा, तो मेरिट लिस्ट बनेगी तो आपका सुधार हो जाएगा, आप ज़्यादा चिंता नहीं करें, फिर भी आप ट्राई करते रहें। राजेश कुमार कह रहे हैं कि सर पेमेंट नहीं हो रहा, पेमेंट क्यों नहीं हो रहा? तो देखिए राजेश जी कि पेमेंट में बता रखा था कि आप फ़ोन पे, ए, ए, आपका पेटीएम, इनका इस्तेमाल नहीं करें, भीम यूपीआई का इस्तेमाल नहीं करें। बता रखा था कि आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करें। ये बता रहा ये इजी है पेमेंट होने में, हालांकि कई लोगों का हो भी रहा है कि सर मेरा हो गया है। और ये भी बता रखा था कि आप कंप्यूटर लैपटॉप से फॉर्म भरें, लेकिन कई बच्चों ने कहा हमने मोबाइल से भी भर दिया। भाई भर दिया तो भर दिया, लेकिन आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग इनमें से किसी का प्रयोग करें पेमेंट के लिए। फिर भी नहीं हो रहा तो मेल डालें और बार-बार प्रयास करते रहें, क्योंकि पेमेंट में हम कुछ नहीं कर सकते। आप अपनी ग्रीवियंस है वो आप वहाँ आर आई तक पहुँचाते रहें। प्रवीण सिंह कह रहे हैं sir I can solve the paper of teaching aptitude and reasoning but English I can't. तो मैं आपसे प्रवीण सिंह जी कहूँगा कि प्लस टू का लेवल नहीं है, थोड़ा ऊंचा है, ये बात मैं मानता हूँ। और जो पुराने पेपर हैं उसके अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि ये थोड़ा लेवल ऊंचा है। देखिए आज मैं group A का पेपर डाल रहा हूँ, ठीक है। तो group A के पेपर का, और दूसरी बात पहले वीडियो में तो डाल ही रहा हूँ और इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, तो आप मेरे telegram channel का लिंक, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसको ढंग से देख भी सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, चलिए पेपर की तरफ चलते हैं।
तो फ्रेंड्स ये group A का पेपर है, आप देख रहे हैं दो घंटे में आपको पेपर करना है। 160 अंक का क्वेश्चन है, एक सॉरी 160 अंक के इसमें जो अधिकतम मार्क्स हैं वो 160 हैं मैक्सिमम मार्क्स, और 80 प्रश्न हैं। तो 20 प्रश्न इसमें इंग्लिश के आएंगे और आप सही उत्तर करेंगे तो आपको दो अंक मिलेंगे और गलत उत्तर करेंगे तो आपको माइनस जीरो पॉइंट फाइव अंक यानी कट जाएगा आपका। इसमें तीन है तो इसमें लैंग्वेज proficiency है बीस अंक का, और Teaching aptitude attitude ये तीस अंक का है, सॉरी बीस प्रश्न आपके लैंग्वेज proficiency के आएंगे चालीस अंक के, Teaching aptitude and attitude और Reasoning एबिलिटी के इनके आपके तीस तीस क्वेश्चन आएंगे, यानी साठ साठ के आ जाएंगे, टोटल हो जाएंगे एक सौ साठ। ठीक है, तो सौ सौ परसेंट में साठ परसेंट भाषा प्रवीणता के बीस प्रश्नों, शिक्षण क्षमता के तीस प्रश्नों, तो ये आप, आप पहले बातचीत हो चुकी है। और शेष जो 40 परसेंट मार्क्स हैं CEE 2016 की सूचना पुस्तिका संदर्शिका के अनुसार परिकलित होंगे, यानी 60 परसेंट अंक तो इसके हो जाएंगे आपके जो ये पेपर होगा। और ये मैं पहले भी बता चुका हूँ कि वो सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा। तो बीस परसेंट सॉरी चालीस परसेंट मार्क्स होंगे वो आपके क्वालिफाइंग जो मार्क्स होंगे उनमें से निकाले जाएंगे, जो मैंने फार्मूला पहले बता दिया है। अब आप देखें लैंग्वेज लैंग्वेज proficiency का पेपर है तो आप इसको पढ़ते जाइएगा। मैं ये पेपर पहले ही डाल चुका हूँ सॉल्यूशन के साथ, लेकिन फिर भी मैं ये, ये कई बच्चों कह रहे हैं कि बार बार कि आप पेपर फिर से डालिए, तो नए बच्चे हैं तो आप देख लीजिए इस पेपर को किस तरीके का सही पेपर, किस तरीके का ये पेपर होगा। तो मैं थोड़ा जल्दी जल्दी चलाऊंगा इसको क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। तो आप पहले, नमस्कार, सॉरी बीच में सर आ गए थे, मेरे स्टाफ के ही सर हैं, तो उनसे बात हो गई। चलिए अब आप देख रहे हैं चौथा क्वेश्चन आ गया आपका, और select the most appropriate option to fill in the blanks for the given alternatives. इनमें से आपको सबसे सूटेबल है वो आपको छांटना है। ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको, तो यहाँ फिल करना है, तो यहाँ आपको आंसर देना है कि यहाँ क्या आएगा। इसी तरीके से और भी क्वेश्चन है, आप देख रहे हैं। अब सातवां आठवां है, the following five sentence come from a paragraph, the first and the last sentences are given, choose the right order in which the three sentences P Q R should appear to complete the paragraph. तो ये देख, देख लीजिए, दो आपको ये पहला दे दिया है आपको सेंटेंस, और दूसरा तीसरा चौथा किस प्रकार से आएगा, और ये आपको अगला सेंटेंस फाइव भी दे दिया गया है। तो ये किस तरीके से क्रम बनेगा इनका ये आपको बताना है। आठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, और ये आगे चलिए, फिर नौवें से ग्यारहवें का जो ये पैराग्राफ आपको पैसेज पढ़ना है, फिर आंसर देने हैं आपको, ठीक है। तो the main idea of this passage, यानी इस पैसेज का मूल उद्देश्य क्या है, इसका कथन क्या है, ये आपको बताना है। तो आप देखते जाएंगे क्या क्या पूछा गया है, किस किस तरीके से आपको आंसर देने हैं, आपको सुविधा हो जाएगी, आप देखते रहेंगे तो। और इसको पेपर को एक बार हल करके देख लेना आप, और नहीं तो जो मेरा पुराना पेपर है, प्रीवियस पेपर आंसर की सही डाला हुआ है, उसको आप देख लेंगे, ठीक है। आप रोक के या स्क्रीनशॉट लेके आप इसको देख सकते हैं, ठीक है, आराम से आराम से हल कर सकते हैं। देख लीजिए, ग्यारहवां क्वेश्चन आपने नहीं देखा तो ये बारहवां, तेरहवां, एक गलती है इनमें। The following sentences have an error in one part of the sentence, find the part one two three four which has the error. तो आप ये कौन से में एरर है, पहले भाग में है, दूसरे भाग में है, तीसरे भाग में या चौथे में, तो वो आपको पता लगाना है। चौथे में है तो आपको ये आंसर हो जाएगा, यहाँ दूसरे में है तो ये आंसर हो जाएगा, तो ये इसका आंसर आपको देना है। तो ये हो गया जो 15 नंबर का क्वेश्चन है। 15 नंबर का, choose the word that can not be the opposite of any word given below. ऐसा शब्द चुनना है कि ये choose the word that can not be the opposite of any word given below, इनमें से आपको ये छांटना है। सोलह सोलह नंबर क्वेश्चन है, सत्रह नंबर का, अठारह, choose the correct antonyms of the given word. आपको विलोम शब्द छांटना है। Select the correctly spelled word, जिनका स्पेलिंग सही है वो छांटना है। तो ये 20 क्वेश्चन हो गए आपके लैंग्वेज proficiency के। अब शिक्षण अभिक्षमता के प्रश्न है। अब देखिए, आपने देखा लैंग्वेज proficiency में सिर्फ इंग्लिश में आएगा। आप सोचते होंगे ना इसमें हिंदी में कर लेंगे, इंग्लिश में कर लेंगे। लैंग्वेज proficiency का मतलब है सिर्फ इंग्लिश, ठीक है, इंग्लिश ग्रामर। अब ये आप यहाँ देखेंगे तो ये शिक्षण अभिक्षमता, तो ये आपकी इजी यूं पड़ेगा कि सारे देश में शिक्षण Teaching aptitude और attitude एक ही तरह का है। आप किसी भी किताब से पढ़ेंगे कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर भी मैं आपको किताब रिकमेंड करूंगा तो अरिहंत की बुक रिकमेंड करूंगा, ठीक है। और मैं आपको बता भी दूंगा किस तरीके से लक्ष्य, अरिहंत और एक अलग से वीडियो बना दूंगा। अब यहाँ देखिए, एक शिक्षक को कक्षा में प्रभावी होने के लिए करना चाहिए ये वन टू थ्री फोर, भाषा पर पकड़, अपने विषय पर पकड़, उपरोक्त सभी शिक्षण प्रारंभ करने से पहले पाठ के विषय में परिचय देना। तो इसमें कौन सा सही होगा आपको ऐसे बताना है। और जो आपकी ओ एम आर सीट होगी उसमें गोला काला कर, जैसे एक है तो एक वाला गोला है ये, उसको ऐसे काला कर देना है, ठीक है। दो सही है तो उस दो वाला गोला काला कर देंगे, ठीक है। आगे चलते हैं। अब ये सारे बाईसवां क्वेश्चन आप देख लीजिए।
इंग्लिश और हिंदी दोनों ऑप्शन आपके सामने हैं। तेईस, चौबीस, पच्चीस भी आपके सामने है। ये छब्बीसवां क्वेश्चन ये बच्चे नहीं कर पाए थे कई। नवोदय विद्यालय उपलब्ध कराते हैं। शहरी क्षेत्रों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा गलत, ग्रामीण क्षेत्रों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, राजकर राजकीय कर्मचारियों के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, यह भी गलत है। भारत में बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, ये ग्रामीण क्षेत्रों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, इसमें सेकंड आंसर आएगा। ये देखिए जो स्कूलों से संबंधित है वो बातें आपको शिक्षा से संबंधित जो बातें, शिक्षा मंत्रियों के नाम, मानव संसाधन विकास मंत्रालय को नाम भी शिक्षा मंत्रालय कर, कर लिया है। अभी नई शिक्षा नीति के बारे में भी क्वेश्चन आएंगे तो मैं उसके बारे में भी एक अलग सी वीडियो बना के डालूंगा। तो ये करंट अफेयर में आएंगे, तो ये आपको जानकारी होनी चाहिए। ठीक है, चलते हैं आगे। ये आप सत्ताईस नंबर क्वेश्चन हो गया, रोक के आप देख सकते हैं। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, twenty nine, thirty, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, दोनों आप हिंदी और इंग्लिश किसी में भी देख लीजिए। थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स आपके सामने है, thirty seven, thirty eight, thirty nine, ये फोर्टी एंड फोर्टी वन भी आपके सा, सामने आ रहा है, फोर्टी टू। कवरत्ती की राजधानी है, कवरत्ती कौन से प्रदेश की राजधानी है? अरुणाचल की, अंडमान निकोबार की। देखिए जीके से संबंधित क्वेश्चन भी आ रहे हैं, तो आपको आंसर भरना है इसमें। आप जानते होंगे किसकी है। मध्याह्न भोजन पढ़ रही बच्चे को उपलब्ध कराया जाता है किस, कौन से प्रारंभिक विद्यालय में। ये ये सारी चीजें आपको जानकारी में होनी चाहिए। ठीक है, Teaching aptitude में ही आएंगे। आप कहेंगे इसमें सर कौन सा aptitude है, तो आपको ये ज्ञान होना चाहिए। ये देखिए, पढ़े भारत बढ़े भारत किस कार्यक्रम का भाग है? उड़ान कार्यक्रम केंद्रित है। उच्चतम साक्षरता दर पूछी गई है। देखिए ये जीके के क्वेश्चन आ रहे हैं, है ना। ये शुद्ध Teaching aptitude का क्वेश्चन है, फोर्टी सेवन है वो। फोर्टी एट ये भी Teaching aptitude का है। विद्यार्थी उन शिक्षकों को पसंद करते हैं जो कैसे होते हैं, इसमें सही उत्तर देना आपको। हमेशा सकारात्मक, हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आपको उत्तर देना है।
मारने पीटने की जो बात है किसी प्रश्न में आए वो उत्तर कभी नहीं बनेगा, ध्यान रखना। Teaching aptitude में कई शिक्षक किसी बच्चे को धमकाने की बात हो, पीटने की बात हो, ये कभी भी नहीं आएगा, ये वो आंसर कभी भी नहीं होगा। अब वो क्वेश्चन हो गए आपके फिफ्टी पहुँच गए हैं। अब ये अंतिम तीन तीस क्वेश्चन है वो तर्क शक्ति परीक्षण के हैं, Reasoning के। तो आप मेरे telegram channel पे आपको ये पेपर मिल जाएगा, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगा। और ये आपके Reasoning के हो गए। आप मेरे Reasoning के वीडियो हैं मेरे चैनल की प्ले प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं किस प्रकार से Reasoning को हल किया जाता है। ये देख लीजिए, इंग्लिश और हिंदी दोनों में चल रहा है। यहाँ अगर आप अंग्रेजी का पढ़ना चाहते हैं, इंग्लिश का, तो यहाँ पढ़िए, हिंदी का आप यहाँ पढ़िए। चलते हैं, वेन आरेख है, इसके आधार पर आपको क्वेश्चंस के उत्तर देने हैं। ये स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको इसमें कंक्लूजन निकालना है स्टेटमेंट से कि क्या निष्कर्ष निकलता है कथन का। कुछ खिलाड़ी सेव हैं, सभी सेव, नौकाएँ हैं, निष्कर्ष, तो इस तरीके से आपको निकालना है। ये मेरे मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएँगे तो ये वीडियो आपको मिलेंगे। ये गणित से संबंधित क्वेश्चन है। यहाँ कौन सा, यहाँ देखिए 56 देखिए, 55 हो गया, समस्या आकृति, यहाँ देखिए प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या रखा जा सकता है, तो इससे क्या बनेगा, इसे दिए हुए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करते हुए गठित नहीं किया जा सकता। तो ये जो अक्षर दे रखे हैं तो इनको देखना है अपने को, तो इनसे ये एक दो तीन चार, ये तीन तो बनेंगे, कौन सा अक्षर नहीं बनेगा ये आपको बताना है। ठीक है, ये ये जो प्रश्नवाचक चिन्ह है क्वेश्चन उसकी जगह कौन, कौन सा आएगा, कौन सा आंसर आएगा, तो ये आपको बताना है। ये क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, ये यहाँ है, ठीक है, ये यहाँ। चलिए 61, 62, 63, ये आपको जिस प्रकार से इनका संबंध है इससे, ऐसे ही आपको इसका संबंध जो इनसे बैठ रहा है वो यहाँ बताना है। आगे चलते हैं। 64 कोडिंग वाला सिस्टम है 64 में। 65 वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है इसलिए थोड़ा जल्दी चल रहा हूँ। ऐसा ये वीडियो मैं डाल चुका हूँ पहले, ए, ए, दो साल पहले, जब मेरे एक शिष्य ने ये RIE का राजस्थान से एग्ज़ाम दिया था और वो पास भी हो गया था। और जो जिस जिन गाइड बुक्स बुक से उसने तैयारी की थी वो भी मैं आपको बताऊंगा। वर्गों की संख्या कितनी है, कितने स्क्वायर हैं इसमें से, इसमें कितने स्क्वायर हैं, ये आपको मालूम करना है। ये रक्त संबंध वाला क्वेश्चन है, ब्लड रिलेशन। तो आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे। ये यहाँ चंद्रमा, उपग्रह, ग्रह, पृथ्वी क्या है, यहाँ चंद्रमा फिर उपग्रह लिख रखा है, पृथ्वी क्या है, चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है, पृथ्वी, ये संबंध बताना आपको। आगे चलिए, इकहत्तर, ये आपको आगे ले आता हूँ, बहत्तर, ये फिर से ब्लड रिलेशन आ गया है। सेवेंटी थ्री शुद्ध गणित का क्वेश्चन है। ये कथन और निष्कर्ष, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, ये पहले ढंग से पढ़ लीजिए। यदि गत परसों गुरुवार था तो रविवार कब होगा? ये सेवेंटी फाइव हो गया, सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सेवन, ये देखिए एकदम ये इसमें आया है Reasoning में, लेकिन हिंदी का सा लगता है। बेमेल शब्द को छांटिए, आसान कठिन, बहादुर कायर, समास शुरुआत, सफेद गंदा, समाप्त शुरुआत, तो इसमें सफेद का काला आना चाहिए, गंदा नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो आसान कठिन ये सब एंटीनोम्स हैं, विलोम शब्द हैं, ये यहाँ सही नहीं है। टीचर को कोड में ये लिखा जाता तो हार्ट को उसी कोड में कैसे लिखेंगे? तो ये क्वेश्चन आपके सामने है। अभी 79 और ये लास्ट में आ गया आपका अंतिम प्रश्न।
दिशा से संबंधित क्वेश्चन है। तो आपने पूरा पेपर देख लिया है। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, है ना। ये स्पेस ये आपको दे रखा है रब वर्क के लिए, टू ईयर बीएड के लिए और एमएड के लिए भी मैं प्रश्न पत्र डालूंगा। आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए और telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहाँ से इस पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।